मूबी की जरुआत होता है एक अमास नाम का प्लैनेस है जहांपे हमें एक परिवार दिखाया जाता है उनमे से उनकी बेटी को एक बिमारी रहता है लेकिन उनकी पिताजी के पास इलाज के लिए पैसे नहीं रहते हैं क्योंकि जो जोब वो करता है उसमें उतना पैसा नहीं तब वह एक अच्छी सलेदी वोला जोब करने के बारे में सोचता है जो कि उसे मिल भी जाता है लेकिन उसे बहुत दूर जाना रहता है अपने परिवार से बहुत दूर फिर वह अपनी बेटी को प्रोमिस करके जाता है कि वह जरूर आएगा उसे एक पैलेट के जोब मिलता है जो कि पैसेंजर को अंतिर्च की सेर कराता है लेकिन जैसे वह अंतिर्च में सेर करी रहा होता है तो बहुत सारे एस्ट्रोनेट उसके जहांच से टकराते हैं और उसका जहांच चकना चूर हो जाता है फिर उसका जहांच पीत्वी से आके टकराता है वहां हमें इंसान के जम से पहले कद्जी से दिखाये जाता है यानि डैनेसोर के जमाने का इंसान अभी पैदा भी नहीं हुए है तो पीत्वी में जैसे ही आके जहांच गिरता है जहाँ पूरा चकना चूर हो जाता है और जहाँ कि सारे लोग मारे जाते हैं लेकिन वो इनसान बज जाता है लेकिन उसे भी बहुत जादे चोड लगती है लेकिन उसके पास एक ऐसा गेजट रहता है जिसका यूज़ करके उसका गाव भर जाता है फिर वह अपना हथियार और किसी चीज का भी डीटेल देखने वाला उसके पास एक मसीन रहता है उसको उठाता है और वह वहाँ से जाने लगता है लेकिन वहाँ उसे एक लड़की मिलती है वह बेहोस हो जाती है तब उसे उठाके वहाँ एक घर मिले जाता है फिर जैसे उसे उस डाइनसार को मारते हुए देख लेती है और वह डर जाती है कि ये कौन है और वह उसे डर के भागने लगती है तब वह उसे पकरता है और समझा के घर ले आता है फिर उसे बात करने का वह कोशिज करता है कि वह कौन है लेकिन लड़की उसका भासा नहीं समझ पाती है फिर उसे एक टिकट मिलता है जिसमें उसका नाम पता चलता है उसका नाम रहता है बुवा फिर वह बोलता है कि मेरा नाम माइल्स है और मैं तुम लोगों को घर छोड़ रहा था तभी यह हासा हो गया मैं उस जहांच का पाइलेट था फिर वह बुवा को बोलता है कि हमें पह वार पहार के उपर है या जुट बोलके उसे पहार के उपर ले जाता है वहाँ पे माइल्स की बेटी का एक केसेट पड़ा हुआ रहता है जिसे वह बहुत देखने लगती है माइल्स को यह बिल्कुल पसंद नहीं आता है और वह उस केसेट को बंद कर देता है तो फिर वह द शिकारी डैनासोर आते हैं और उसे जान से मार देते हैं या देखके दुनों डर जाते हैं और छुप जाते हैं तो वहाँ जगह बहुत ही खतानाक रहता है इसलिए वहाँ जल्दी जल्दी निकलना चाहते हैं इसलिए वहाँ पेड़ में चड़के देखता है कि हमें जो पहा मारने लगता है लेकिन उसका तादाद बहुत ही जादे रहता है और वह बोवा का पीछे भी पड़ जाते हैं अब इसर माइल्स अपना जान बचा है कि बोवा का जान बचा है तो वह सभी डैनसोर को अपने तब से मार देता है और बोवा का पीछे जो जानसोर जाता है उसको भी वह मार देता है या देखके वह बहुत बुरी तेकर से डर जाती है लेकिन मायल्स उसका डर खतम कर आता है और एक पहाण यानि गुफा के पास उसे ले जाता है ताकि वहां वह रात गुजार सके और सुबह होते ही वह पहाण की ओर चल पड़े लेकिन रात को जैसे ही वह सोती है उसके मूँ में एक कीड़ा गुर जाता है जो कि बहुत ही खतरनाक रहता है लेकिन मायल्स किसी तरह उस कीड़े को उसके पेट से निकालता है इधर उसके पेट से कीड़े को तो निकाल देता है लेकिन वहीं पर एक बड़ा सा डैनोसोर बगल में आ जाता है और उनको मारने का कोशिश करता है लेकिन वह उसे बस्ते बचाते उसी के बगल में एक गुफा में अन्दर चले जाते हैं अब वह उसी रास्ते से तो बाहर निकलने सकते क्योंकि वहाँ पर डैनसर रहता है वहाँ वहाँ पर फस जाते हैं बस उसके पास उस बंदू का वो गोली रहता है, जो कि बंदू की तरह चल भी सकता है और बम की तरह फड़ भी सकता है, उसी गोली की मदद से वह एक छोटे से जगा पे उसे रखते हैं और उड़ा देते हैं, जिसके वाज़से छेद बनता है और बुवा उस छेद से निकल जाती है लेकिन मायल्स उसमें फस जाता है क्योंकि पत्थर गिरता है और वो जगा मुंदा जाता है बुवा जैसे भाहर आती है तो उसके पीछे एक डानोसर पड़ जाता है तो वह अपने दिमाग लगाती है और एक जगा पे फसा के वही गोली वाल बं से उड़ा देती है तभी मायल्स अंदर फसा हुआ रहाता है तभी एक डानोसर आके उस पे हमला कर देता है लेकिन वह बंदुक से उसे गोली मार देता है और वही गुफा में वो बम के वज़ा से एक जगा बन जाता है जिसकी वज़ा से माइल्स उस जगा से निकल जाता है माइल्स जैसे बाहर आता है तो उसे एक एस्टरोनोट दिखाए देता है तब ही वो एक दलडल में गिर जाता है तो वोख दलडल में पूरा अंदर समाही जाता है तब ही बोव आती है और उसे एक पेड़ की मदस से बचा लेती है तो फिर वो दोनों उस जगा पे पहुँच जाते है यानि पहाण में उस जगा के पास जहांपे जहांज रहता है फिर जहांज में पहुँचके जब बॉआ पूछती है कि उसके माता पिता कहा है तब माइल्स बोलता है कि वो मर चुके है तब बॉआ को बहुत जादे गुस्सा आता है कि तुमने मुझे जूट बोला कि मेरे माता पिता यहां है तब माइल्स बॉ है डैनसोर से लड़ने का क्योंकि वह आगर डैनसोर से लहीं लड़ेगा तो डैनसोर उसे मार डालेगा लेकिन तभी एक और डैनसोर आता है और दोनों डैनसोर मिलके उसे मारने को कोईश करते हैं लेकिन दोनों डैनसोर से बचते बचाते वह एक जगा पर आके फर्ज आता ह और वो डैनासोर उसे मारने ही वाला रहता है तभी बोवा उसकी बेटी के कुछ पिक्चर उसके सामने रख देती है जिससे वह एकदम गुस्सा हो जाता है और एक डैनासोर को एक गोली मार के वही पे धेर कर देता है तब ही दूसरा डाइनसोर बोवा को मारने के लिए जाता है और मारने के चकर में उसके जहांच को हुआ सिधा कर देता है पिर Myles गुस्षे में उस डैनासोर को बहुत सारी गोली मारता है जितना बंदूग मे के बंदूग मेराता है सारा गोली उसे मार देता है और वो डैनासोर वहीं पर मर जाता है जब वो सोची रहा होता है कि सारा ज़ंजट खतम हो गया लेकिन तभी और एक डैनसोर आ जाता है अब उसके पास बंदुग में गोली भी नहीं बहुता है तब वह भागता है भागता है और वह अलमाइस दोनों मिल के जो आलमुकी के पानी से उसके बोड़ी को पूरा जला देता है और वह डैनसोर वहीं पे मर जाता है